Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बात करेंगे हम लोग आज के वीडियो में India से आई हुई crypto पर न्यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि एक फरवरी के दिन अनाउंसमेंट हो गई थी कि crypto पर जितनी भी इनकम होगी हम लोगों की, उस पर थर्टी परसेंट टैक्स जो है वो लगेगा और ये जो अप्लाई होगा, इम्पोज कर दिया जाएगा इस टैक्स को, वो है अप्रैल एक तारीख से। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ सीबीडीसी के बारे में बताया गया था कि वो भी जो है 2022-23 के बीच में ही लॉन्च हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये जो है थर्टी परसेंट जो टैक्स लगा था उसी वाले पर कुछ अपडेट है, वो जो कि गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट नहीं है। बस बात ये है कि जैसे कि थर्टी परसेंट जो टैक्स लगने वाला है, तो इस चीज़ के टेंशन मुझे भी है, आपको भी है और सारे जितने भी इन्वेस्टर हैं लगभग सबके पास है। सब कोई चाहता है कि जल्दी से रिड्यूस हो जाए, जिस पे कि पिटीशन भी चल रही है। अगर उसके बारे में नहीं पता है तो मेरे चैनल पर पिटीशन वाली वीडियो देखिएगी, उसे ज़रूर देख लेना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसा कि ये हो रहा है कि टैक्स लगने से कुछ लोगों को बेनिफिट भी हुआ है, तो वो बेनिफिट किन लोगों को हुआ है, कैसे हुआ है, तो चलो फ्रेंड्स उसी पर ये वीडियो है। साथ ही साथ एक और अपडेट है इसी से रिलेटेड crypto tax से, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे अगर ध्यान से आप देखो तो यहाँ पे अगर पढ़ने को मिले आपको तो यहाँ पे पढ़ सकते हो कि India's decision to impose a thirty percent tax on profits from crypto currency trading is turning out to be a boon for the country's digital asset exchanges. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे है कि जो डिजिटल एसेट एक्सचेंजेज है, जैसे कि जितने भी प्लेटफॉर्म है India में जिस पर कि हम लोग ट्रेड करते हैं, जैसे कि वजीर एक्स है, क्वाइन स्विच क्यूबर है, क्वाइन डीसीएक्स है, अलग अलग और भी है। तो फ्रेंड्स, ये जो है थर्टी परसेंट टैक्स जो इंपोज हुआ ना, ये इन एक्सचेंजेज के लिए बेनिफिट का सौदा हो गया, इनके लिए वरदान का सौदा हो गया, इनको उससे बेनिफिट हुआ है। तो फ्रेंड्स, बेनिफिट क्या हुआ है ये बात आपको दिमाग में भी आ रही होगी, तो चलो उसी पर बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे हिंदी में कर दिया ताकि आपके लिए भी सुविधाजनक हो और प्लस मेरे लिए भी टाइम बचे, जल्दी जल्दी से इस वीडियो को कंप्लीट कर लिया जाए ताकि ये वीडियो अपलोड होते हुए आपके आपके पास टाइम पर पहुंचे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो डिजिटल एसेट एक्सचेंजेज है इनके लिए वरदान साबित हुआ है क्या, तो थर्टी परसेंट जो टैक्स लगा है ये वाली बात इनके लिए वरदान साबित हुई है। थोड़ा सा आते हैं और नीचे और इस रिपोर्ट को अगर पढ़ें तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो भारत के सबसे बड़ी crypto एक्सचेंज बाइनेंस के स्वामित्व वाले, जैसे कि बाइनेंस का यहाँ पे इसलिए बोला जा रहा है कि बाइनेंस ट्रेडिंग वॉल्यूम के हिसाब से वर्ल्ड का सबसे बड़ा एक्सचेंज माना जाता है। तो उसी तरह से India में वजीर एक्स को यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक फरवरी से अपने प्लेटफॉर्म पर दैनिक साइन अप लगभग थर्टी परसेंट की छलांग देखी है। मतलब कि साइन अप आपको पता है जब भी कोई नया यूजर किसी नए प्लेटफॉर्म पे फर्स्ट टाइम रजिस्टर होता है उसको साइन अप कहते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो वजीर एक्स प्लेटफॉर्म है उन्होंने बोला कि एक फरवरी से, जबकि आपको मैंने बताया कि एक फरवरी को ही सीतारमन जी ने बोला कि थर्टी परसेंट टैक्स जो है लगाया जाएगा crypto के इनकम पर, तो वैसा इनका बोलना है कि एक फरवरी से इनका जो प्लेटफॉर्म है ना उस पर थर्टी परसेंट जो साइन अप जो न्यू यूजर के रजिस्टर होते हैं वो उसमें वृद्धि देखी गई है, थर्टी परसेंट छलांग आया, बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो फिर यहाँ पे जब सरकार ने अपनी वार्षिक बजट में डिजिटल संपत्ति के हस्तांतरण पर लेवी का अनावरण किया, मतलब वही tax thirty percent tax impose की बात ये की जा रही है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे निश्चल ने सेट्टी ने ये बातें कही जो कि ऊपर में मैंने बताया। वहीं पे फ्रेंड्स इनके अनुसार क्वाइन स्विच पर थर्टी परसेंट की वृद्धि हुई। जैसे यहाँ पे थर्टी परसेंट हुई इनके प्लेटफॉर्म पे, तो क्वाइन स्विच जो है उस पर फ्रेंड्स थर्टी फाइव परसेंट हुई। तो इनके लिए तो फ्रेंड्स ये बेनिफिट का ही सौदा हुआ ना, तो क्योंकि इनकी साइन अप बढ़ी, इनके यूजर के नंबर बढ़ गए, इंक्रीज हो गए उस दिन से, तो फ्रेंड्स इनके लिए हुआ बेनिफिट का सौदा। उसके बाद से फ्रेंड्स और भी कुछ बात बातें जो है इन्होंने कही है, तो यहाँ पे है, हालांकि यह उल्टा लग सकता है कि एक भारी कर लोगों को डिजिटल टोकन के लिए प्रेरित करेगा। तो जैसे इनका ये कहना है कि जैसे कि टैक्स वाली बात के बाद से रजिस्टर इतना बढ़ गया, नए यूजर इतना आने लगे, तो इस कदम को एक ऐसे उद्योग को वैध बनाने के रूप में जो कि केंद्रीय बैंक के भयंकर प्रतिरोध के बीच नियामक अधर में है। सेठी ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि अगले दो से तीन वर्षों में देश में करीब दस करोड़ लोग crypto में निवेश करना शुरू कर देंगे। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको अपने हिसाब से बताता हूँ कि ऐसा क्या हुआ। तो फ्रेंड्स बात, अब बात करते हैं। बीच में जब हुआ कि crypto India में रेगुलेट होगा, crypto पर बिल आएगी, तो उससे पहले मान लो कुछ लोग थे जो कि ऑलरेडी crypto में आ गए थे, ट्रेडिंग कर रहे थे, बट कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सिक्योर मतलब सेफ प्ले करना चाहते हैं, उनको होता है कि गवर्नमेंट ट्रस्टेड बस वो काम करना चाहते हैं। तो जब उनको हुआ कि ये जो बिल आएगा, रेगुलेशन होगा, तो उन लोगों ने वेट किया किस चीज़ के लिए, तो एक बार crypto पर बिल आ जाए, एक बार crypto को रेगुलेट कर दिया जाए, एक बार crypto का मसला जो है वो क्लियर हो जाए। तो जैसे एक फरवरी को निर्मला सीतारमन जी ने जब crypto पर टैक्स लेने की बात कही, तो उस दिन सबके मन में ये बात आ गई कि भाई जो टैक्स लग रहा है और इसका मतलब क्या कि crypto बैन नहीं होने वाला। जैसा कि मैंने India वाली कुछ न्यूज़ को कवर किया था, तो पिछले कुछ दिन मतलब कुछ दिन पहले मैंने ये भी बात भी, भी कही कि निर्मला सीतारमन जी ने खुद ये बात कही है कि अभी जो कार्यवाही है, मतलब उनकी जो टीम है वो निगरानी बनाए हुए है कहाँ पे, तो crypto market पर। साथ ही साथ उनको फीडबैक मिलते रहता है, जो भी बड़े-बड़े जो expert हैं, जो मतलब आ, क्या कहते हैं स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ भी उनका परामर्श हो रहा है, आरबीआई के साथ भी उनका परामर्श हो रहा है, राय विचार इस crypto को लेकर होती है। और अगर उनको आने वाले टाइम में थोड़ी भी दिक्कत या अच्छी नहीं लगती या कुछ भी प्रॉब्लम फील होती है, सेफ नहीं फील होता है, तो वो बैन भी कर सकती हैं। तो ये चीज़ उन्होंने इसलिए बोला कि वो चाहती थी कि जितने भी इंडियन यूजर है वो अवेयर हो जाए इस बात से कि गवर्नमेंट ने ना तो crypto को अभी लीगल बोला है, ना ही crypto को इलीगल बोला है। गवर्नमेंट ने ना तो ये बोला है कि इसको बैन नहीं किया जाएगा, मतलब ऐसा स्टेटमेंट गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं दिया है कि crypto अब बैन नहीं होगा। फिर ये उनसे सवाल उठा था कि ठीक है, आपने बोला कि अभी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है कि crypto बैन नहीं होगा, मतलब आने वाले टाइम में फ्यूचर में हो सकता है कुछ भी दिक्कत हुई तो crypto बैन कर दिया जाएगा, इसको लीगल भी नहीं कहा है।
फिर आप टैक्स क्यों लेंगी, आपने टैक्स वाली बात क्यों कही कि एक अप्रैल से टैक्स को इम्पोज किया जाएगा? तो उन्होंने बोला कि ये मेरा सोवरेन राइट है, ये मेरा सोवरेन राइट है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा है, तो ये मेरा सोवरेन राइट है, मैं टैक्स ले सकती हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, ये रिसेंट की कुछ हिस्ट्री की कुछ अपडेट थी जो कि India के crypto tax से रिलेटेड थी। और ये सब मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप मेरे पुराने यूजर हैं तो आपको मेरे चैनल के बारे में पता है कि मैं किस तरह से वीडियोस अपलोड कर, मतलब लाता हूँ, किस तरह के कंटेंट प्रोवाइड करता हूँ, और उसको बड़े ही बखूबी से अच्छे से आपको एक एक पॉइंट को जो है क्लियर करता हूँ एक्सप्लेनेशन के साथ। बट अगर आप नए यूजर हैं तो आपको ये सारी अपडेट जो मैंने अभी बताया ये हो सकता है आपसे मिस हुआ हो, तो इसलिए मैंने ये बातें शेयर की। तो फ्रेंड्स यहाँ पे तो ये हो गई कि चलो भाई crypto tax से जो एक्सचेंजेज है India में इनको तो बेनिफिट हो रहा है। और जो एक अपडेट थी उस पर, उस पर बात करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये टॉपिक है कैसी होगी आरबीआई की डिजिटल करेंसी। तो एसबीआई के पूर्व चेयरमैन ने दिए संकेत, इस पर कुछ बातें कही है। तो चलो फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आते हैं और देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले तो ये लिखा गया है कि जो यूपीआई ट्रांजैक्शन हम लोग करते हैं उसको 12 प्रोसेस, मतलब 12 प्रोसेस होते हैं एक ट्रांजैक्शन जो हम लोग यूपीआई करते हैं। जैसे मान लो मैंने आपको यूपीआई पेमेंट किया तो बारह प्रोसेस होकर ये गुजरती है। दूसरा हाईलाइट यहाँ पे है टेक्नोलॉजी ने बढ़ाई सिस्टम की एफिशिएंसी। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे इन्होंने क्या बातें जो है इसको कहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ बातें इन्होंने ये कही है कि जैसे कि जो देश में जैसे कि जो नोट है वो आरबीआई जारी करता है, उसी के साथ ये बैंकों के माध्यम से पहुँचता है हम लोगों के पास। साथ ही हम लोग जो नगद लेन देन करते हैं तो क्या होता है, एक आदमी नोट देता है और दूसरा आदमी स्वीकार करता है। तो इस तरह का ट्रांजैक्शन जो है ये होता है हम लोग का जो करेंसी है, जो कैश है, हम लोग कैश को इसी तरह से ट्रांजैक्शन करते हैं, बस इतना ही इन्वॉल्वेंस होता है। बट यहाँ पे अगर बात करो यूपीआई के बारे में तो फ्रेंड्स एक यूपीआई जो ट्रांजैक्शन होता है ना उसमें बारह पक्ष शामिल होते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका कहना है। और उसके मतलब कुछ एग्जाम्पल के तौर पे इन्होंने बताया, जैसे कि बैंक है, इंटरमीडियरी है, कार्ड कंपनी है, एनपीआई है, दूसरा बैंक इत्यादि, इस तरह से और भी बहुत सारे सेक्टर हैं जो इसमें शामिल होते हैं। जो भी हम लोग यूपीआई करते हैं, क्रेडिट कार्ड करते हैं, डेबिट कार्ड, आईएमपीएस, इस तरह से और भी जो ऑनलाइन जो सर्विसेज हैं इस अकॉर्डिंगली, सॉरी इस तरह से प्रोसेस में ये काम होती है। साथ ही साथ यहाँ पे टेक्नोलॉजी के बारे में इनका ये कहना है कि टेक्नोलॉजी ने बढ़ाई देश की इनकम और इफिशियंसी वगैरह बढ़ाई है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ज़्यादा बात नहीं करूँगा, बात काम की चीज़ें पे बात करेंगे। तो आपके पास नए तरीक़ों से सोचने, बिजनेस करने और रहने का मौका है। कुछ कुछ अपडेट इन्होंने इसमें दी है। तो हम लोग बस मेन आते हैं जो कि इन्होंने बोली है आपको crypto को लेकर, तो उसको वाले अपडेट को देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आया बात कि इनके पास अभी कुछ स्पष्ट जानकारी नहीं है crypto मतलब डिजिटल करेंसी जो होगी, जैसे कि डिजिटल रुपये होगी उसके बारे में, बट उन्हें लगता है कि डिजिटल करेंसी इस पूरे इंटरमीडिएट को हटा देगी। मतलब बात ये है कि जो इनका लग, इनको जब लगता है उसी के बारे में अपडेट थी कि इनको क्या लगता है, इन्होंने अपने ओपिनियन जो है digital currency digital rupee CBDC को लेकर अपडेट दिया कि इनको लगता है कि जो बीच में जो इंटरमीडिएट है, जैसे कैसे बारह प्रोसेस से होकर यूपीआई वाला गुजरता है, तो इनको लगता है कि इन सभी चीज़ों को ये हटा देगी। साथ ही साथ इनको लगता है कि ऑफलाइन मोड में भी वैसे ही लेन देन हो सकेगा जैसा करेंसी नोट के साथ होता है। जैसे कि हम लोग करेंसी नोट क्या है कि मेरे पॉकेट में पैसा है, मैं आपके पास आया, मैंने आपको दे दिया, तो ये ऑफलाइन सब हो गया ना। तो उसी तरह से इनका कहना है कि ऑफलाइन मोड में भी इसको लेन देन किया जा सकता है, ये इनका मानना है। तो चलो फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं चेक कर लेता हूँ और भी कोई India से रिलेटेड कोई अपडेट दिखती है तो मैं उसे भी बता देता हूँ साथ ही साथ, और अगर नहीं तो फिर ये वीडियो यहीं पर फिनिश हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इस वाले अपडेट की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे है, पढ़ लो कि crypto करेंसी के निवेशकों को लगेगा झटका, बिना मुनाफे के लेन देन पर भी चुकाना होगा टैक्स। तो जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे बोला गया था कि जो एक सेट ऑफ करके एक लाइन थी, मुझे अभी थोड़ी दिमाग में नहीं आ रही है, बट उसको बोला गया था कि फिलहाल के लिए आप अलाउ कर दो, क्योंकि crypto अपने अभी करंट जो स्टेटस है crypto market का या फिर इनिशियल स्टेज पे है, मतलब ये ही अपॉर्चुनिटी का मौका होता है। बट जबकि ऑलरेडी बहुत सारे लोग ट्रैप हैं और आप इस टाइम पे अगर टैक्स इम्पोज करते हो और इस तरह से काम करते हो तो बहुत सारे जो नए मतलब इन्वेस्टर हैं वो इसका अच्छे से बेनिफिट नहीं उठा पाएंगे, और इस टाइम ही ये पूरा अच्छा मौका होता है crypto market से प्रॉफिट बनाने का। तो ऐसा करके बीच में अपडेट वगैरह आया था, मतलब, और ये पिटीशन की भी बात है जो मैं अभी बता रहा हूँ आपको। तो पिटीशन के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो change dot O R G website पे आप जाना, मैं एक बार लिख देता हूँ फ्रेंड्स, ये वाली जो वेबसाइट मैं लिख रहा हूँ change dot O R G, इस पे जाओ, बाकी आपको समझ में आ जाएगी, और सर्च कर लेना लिख के फ्रेंड्स, आप crypto सर्च कर लेना लिख के। तो चलो फ्रेंड्स अब इस वाले पे बात करते हैं थोड़े से, जो अभी वाली अपडेट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे लिखा गया है कि जो भी थर्टी परसेंट टैक्स लगेंगे, तो इसके बारे में यहाँ पे है कि लेकिन बत, आपको बता दें कि जो निवेशक crypto करेंसी के मुनाफे में नहीं भी बेचते हैं उन्हें भी टैक्स चुकाना होगा। तो जैसे कि बस आप बात समझ लो, अगर आपने लगाया हज़ार, आपका प्रॉफिट हो गया दो सौ, आपने निकाले बारह सौ, तो उस पर तो टैक्स दोगे ही दोगे, बट आपने लगाया हज़ार, प्रॉफिट हुआ जीरो, फिर भी आप टैक्स दोगे। तो बस सिंपल सा था जो कि ऊपर में बोला गया था, उसी चीज़ को इसमें भी पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ बोला गया है, कुछ नई बातें यहाँ पे नहीं है, बस इतनी ही है कि अगर आपको प्रॉफिट नहीं भी होता है फिर भी आपको टैक्स जो है देनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स ये वीडियो थोड़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है, तो मैं और ज़्यादा इसे लंबा नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए इस वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं। साथ ही साथ फ्रेंड्स मैंने जितने भी India के अभी करंट अपडेट थे मार्केट में, उस सभी को इस एक वीडियो में कंबाइन करके आप तक पहुंचाया है। ये इन्फॉर्मेशन शायद आपको पसंद भी आई होगी, तो प्लीज़ लाइक करो, मुझे सपोर्ट करो, ताकि मैं इस तरह से जो अपना टाइम दे रहा हूँ आपके लिए कंप्लीट अच्छे से एक्सप्लेन करके पूरा अच्छा लंबा चौड़ा वीडियो तो बन जा रहा है, because मैं कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं सिर्फ हल्का फुल्का हेडिंग बता के आगे नहीं बढ़ रहा हूँ।
मैं डिटेल में बात कर रहा हूँ, तो इसलिए टाइम लगना ऑब्वियस सी बात है, जब भी कोई डिटेल में बात होगी तो टाइम लग जाएगी। तो फ्रेंड्स बस आपसे एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके, ताकि आगे आपको इस तरह के कंटेंट की ज़रूरत है, इस तरह के कंटेंट आपको चाहिए तो मेरे पास इस तरह के कंटेंट मिल जाएंगे। मैं इस तरह के ही कंटेंट बना के न्यूज़ रिलेटेड वीडियो डालता हूँ, साथ ही साथ क्रिप्टो कॉइन पे जो अपडेट होते हैं उस पर भी वीडियो डालता हूँ। तो फ्रेंड्स कर लो सब्सक्राइब, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।